हलो फ्रेंट्स आपने ब्रेड के नाष्टि तो हरतर है के बनाए होंगे लेकिन यह भी एक ब्रेड का नाष्टा ही मैं बनाने जा रही हूं लेकिन आ बहुत जटपड और बहुत टेस्टी बनके तयार हो जाती है बिलकुल कि यह ना घर के ही चीजों से आप इस नाष्टि को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह नाश्ताना बहुत ही फटा फट से बन जाता है और हमें ज्यादा ताम जहम करने की भी जरूरत नहीं पड़ती है और खाने में बहुत ही टेश्टी बनती है अब इसमें और भी थोड़े बहुत मसाले अट करेंगे तो मैंने यहां पर थोड थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पॉडर और ठोड़ा सा ब्रोल जा दाल रही हूं बस थोड़ा ही डाला है 1-4 टे स्पुन और इसे हाथों से क्रश करके मैंने डाला है ताकि इसका जो फिलेवर है अब इसमें बाद एक बार अच्छे से सभी चीजों को मिक्स कर लेंगे तो तो क्या जाएं नहीं है, यहां पर जर्ण चावल आटा डालाइं द एक च्छ्छ फ्लीवरसा है रिखोल को आठाऊ, तर्ण डाले ईक्ष्ट्रा जी अब में लिख स्डिक्ते ही, तो पाड़क्पमशा डीचा है कि थोड़ा थोड़ा मैंने यहां पर पानी डालते वे गई और इसका ना इक हमें बैटर तयार करना है ठीक है उसके बाद ही मैं इसमें और भी कुछ आइड करने वाली हूं लेकिन सबसे पहले क्या करेंगे बस मसाले के साथ इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ना इसे अच बेसन है बिल्कुल हलका सा हो जाएगा और हलका लाइट वेट हो जाने के कारण ना यह बखौत अच्छा और खस्ता भी बनेगा और क्रिस्पी बनेगी और देखने में भी बखौत अच्छी और मंदब के एक हलकी फुलकी सी नाश्ते आपके तयार हो जाएगी तो यह हम सब्सराना आपके पास आपके पास श्यम्रामिच है कि टौंढ प्यास डाल दीजे, हरे मिच डाल दीजे, धनिया पत्ती डाल दीजे, अगर धनिया पत्ती भी नहीं है, तो भी आप ये रेसिपी बहुत असानी से बना सकते हैं, उसके बाद क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर देना है, एक चीज में और बता दूँ कि अगर चावल का अगर आटा अगर आपके पास नहीं है, तो आप क्या करेंगे ना, एक चमच ना सोजी यानी की रवा डाल दीजेगा, इससे भी बहुत अच्छा सा क्रिस्पी बन जाता है, मुझे यह पर जरुवत पड़ रही थी, तो मैंने एक चमच पानी डाल करके इसे अच्छे से मिक मिक्स कर देंगे, इससे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे देखिए, एक इसके लिए हमारी रही रही और अब इसके लिए हम सॉस बना लेते हैं, तो मैंने यहाँ पर दो से तीन चमच ना टुमाटो केचप लिया है, एक बॉल में और थोड़ा सा 1-4 टीस्पुन के खरी टीखए, जब दो दो करते हैं, कि अलगा साइजवान साूस लिया है, सैजवान मिक्स करने ஐने ने चैणी अना साइजवन निंटनी मिक्स करने से एक थार तैंकीज अब करें या तो आप knife का use कर लें knife जो है आपकी चाकू जो है बिलकुल तेज होनी चाहिए अच्छे से cutting हो जाएगी तो इस तरीके से ना इसके edges को हम किनारे side से निकालते होए चले जाएगे इस recipe में आपना side के edges हैं उसे आप cutting करके निकाल ही ले तो बेतर होगा तभी अच्छी recipe बनेगी क्योंकि मैंने bread की बहुत तरह के नाश्टे बनाए हैं मैंने edges को बहुत कमी cutting करके निकाला है क्योंकि वो waste हो जाती है ज्यादा use में भी नहीं आती है तो चलिए इसमें मैं आपको खास करके मैं बता रहती हुँ हूँ न के आपको edges इसमें से काट करके निकाल देने है अब यह जो चटनी हमारी बनी हुई है ने मैं आधे साइस ना इसमें लगा देखे चार, इसमें लगा अच्छा, तो इसे अच्छे से फैलालिया उसी कर से दिखेगा, यजास बेहरें, वह बने बस चलोगो इस तरीके से आइसे सामी के वह सैट झेकाई हूँ रहे हैं कृए बे एक ब्रेट का मैंने तांच पीस में इसकी कटिंगसें इस transporting करेंगे न बहुत ही अच्छी से रिशी होगी देखने में यह बड़ा अब्या आप क्या करना है अब स्रैस से कटिंग तक देखें अब क्या करें? इस तरीके से एक पर एक तरीके से हम लगाएंगे अच्य गाई पाने आका चैजल नहीं तो अच्य क्छे से पानी में अबस्टीबराल पर चैffलता पानी देखें इस तरीके से मैंने यह देखिए सभी ब्रेट को इस तरीके से मैंने ऐर clues कर ली है अब हमें श्टिक की जरुवत पड़ेगी अब मैंने यहाँ पर एक श्टिक ली और इस से क्या करेंगे थोड़ा सा यह प्ले ब्राबर कर लेंगे हैं एक तो यह ब्राबर हो गई जिने भी बिनाने हों इसी तरह के से एचेस को काटले, और सॉस लगाएं करें इसे इसे स्टिक में एसेमबल कर लेज़ेगा तो यह देखिए मैंने यहां पर कुछ पीसेस को बना करके रख लिया है अब इसे करना क्या है अब आगे प्रोसेस में चलते हैं यहां पर इस तरीके से करने के बाद क्या करना है यह जो बेशन का बैटर है बस इसे में हम इसे अच्छे से डीप करेंगे और चमच की मदद से इसके उपर से अच्छे से कोटिंग करेंगे पर एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं उसके बाद ना हम चमच की से उठाएंग बैटर को और इस तरीके से इसके उपर से हम डालते चले जाएंगे यह देखिए इस तरीके से सभी तरब से अच्छे से कोटिंग कर लीजिएगा इसलिए मैंने बताया कि आपको ना इसका जो बैटर आपको रखना है बिलकुल गाढ़ा सा रखना है ताके ब्रेड में एक एक अच्छी सी मोटी सी लेयर आप इसके उपर से चल जाए तो यह जब हो जाएगी तो हम इसमें क्या करेंगे यह देखिए ओल में डाल देना है और जो है कम रखना है ज्यादा हमें डीप नहीं रखना है ज्यादा यानिकि फ्राय हमें डीप नहीं करना है मैं यहां पर शलो कर रहे हूं इसी तरीकिसे मैंने सभी पिसस को मैंने डाल दिया है और कुछ सेकंड के बाद इसे हम टन करेंगे और गैस का फिलिम बिल्कुल मेडियम कर दीजेगा मेडियम फिलिम पर इसे अच्छे से पख जाने दीजेगा ताकि यह अंदर से भी अच्छे से सिख जाए और अच्छा से लेयर बी क्रिस्पी बन जाए और इस तरीके से अलटे पलटे बहुत अच्छा से कलर आने तक हम इसे अच्छा करेंगे तो आज की रेसिपी आपको पसंदारी दोस्तों तो पिलीज लाइक जरूर से कर दीजगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना आप शेयर और जो appreciate you receive अपनी सब्सक्राएब कर दंगा है तो अब क्या कर रहे हूं मैंने यहाँ यह पर लिआ है और इसके ऊपर से इस तरीके से घृ लेंगे कर लेगे आपके पास लैक्षी सोब अपना अलयकर से मज़रेला चीज वगणरे आप इसके आप से डाल सकते हैं अगर आपके पास कोई चीज भी ना हो तो आप परशान होने की बात नहीं है आपना बेना चीज के ही बना सकते हैं तो मैं यहाँ पर चीज को इसके उपर से डाल रही हूँ ताकि ये थोड़ी इसी ना अच्छी से चीजी ये नाश्ता दिखे वी और बच्छों को ये सब चीजी बहुत अच्छी लगती है तो इसलिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तो ये नाश्ता ना एक पर आप बना करके देखेगा हमें इसमें ना कोई ताम जाम करने की जरुवत नहीं पड़े फ्रेंट्स क्योंकि आलोक ना ही उबाला मैंने ना ही कुछ ऐसा इसमें मैथट मने किया है पस आपके पास ना कुछ ब्रेट पड़े हो बस बेसन हो बस फट पटी बनती है क्योंकि अंदर की जो सॉस इसमें डली है ना बहुत ही अच्छी लगती है उस सॉस से और आपको एक्ष्टा सॉस लगाने की भी जरुवत नहीं पड़ेगी तीखा भी है मिठा भी है बहुत ही अच्छा है आप इस रेसिपी को एक पर ट्राय करके देखेगा और कम ऑईल में ही बहुत ही आसानी से ये फ्राय भी हो जाती है ज्यादा ऑईल भी इसमें नहीं लगती है तो ये देखी हमने कुछ पीसस को इस तरीके से मैंने बनाके लिया है तो ये देखने में जितना टैमटें लग रहा है ना फ्रेंस यकीन मानिए ये खाने में उतना क्रिस्पी बनी है, और उपर की, लेर को देख सकते हैं, आपर की, और नधर की. अंदर की, जो है, बिलकुल कि अधर कि आज देखने के लिए बहुद कर दो कि देखने में तो लुटी अच्छा है घरना इस तरीके से एक नाश्टे को जरूर से बनाए थैंक्यू वर वाच्छ वाच्छ वाला इसे ब्हुद पास चट्नी है उसमें थोड़ा सा दिप कर लेंगे झाल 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 झाल